SSC Stenographer C and D, ठीक है, सी एंड डी दो हज़ार जो बीस वाला जो वैकेंसी जो 2021 में एग्ज़ाम इसका होना है ग्यारह नवंबर से लेकर, ठीक है, ग्यारह नवंबर से लेकर कब तक होना है, ये पंद्रह नवंबर तक पेपर होने वाले, ठीक। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ग्यारह से लेकर पंद्रह नवंबर के बीच एग्ज़ाम होना है। और स्टेनोग्राफर सी एंड डी के बारे में अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलेगी, ठीक है। Skill Test के बारे में भी इस स्किल जो टेस्ट है इस पर मैंने एक पहले काफ़ी पहले मैंने वीडियो बनाया था, उस वीडियो का लिंक जो है इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, जहां से Skill Test के बारे में पूरे पूरा डिटेल्स का जानकारी आप ले सकते हैं, ठीक है। पूरे डिटेल्स जानकारी आपको वहां से मिल जाएगा। फिलहाल इसमें हम बात करेंगे कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, वैकेंसीज की बात करेंगे, आपको जो है आप कैसे जो है इसका जो फर्स्ट स्टेट फर्स्ट स्टेट जो होगा सी बी टी वन होगा उसको आप कैसे क्लियर करेंगे, इसके बाद वाले चरण में कैसे जाएंगे, इन सारी चीज़ के बारे में यहाँ पर डिटेल्स बात करेंगे, ठीक है। तो इतना तो पता चल गया कि 2020 वाली जो वैकेंसीज का जो एग्जामिनेशन होना है ग्यारह से पंद्रह नवंबर का होना है, लेकिन उसके पहले प्रीवियस ईयर के बारे में प्रीवियस ईयर पर एक नज़र डालते हैं कि क्या कट ऑफ हो सकता है और फाइनल जो कट ऑफ कब कितना पर बनता है, ठीक है। तो आइए फटाफट देखते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे देख रहे होंगे कि मैं बात कर रहा हूँ दो हज़ार इसके Previous Year Cut off के बारे में बात कर रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कि Staff Selection Commission conducted computer based examination for stenography stenographer C and D examination 2019 from बाईस बारह दो हज़ार बीस टू चौबीस बारह दो हज़ार बीस में इसकी बाईस दिसंबर से लेकर चौबीस दिसंबर को पेपर हुआ था, ठीक है। जिन्होंने पेपर दिया था उनको पता है कि जो एग्जामिनेशन 2019 वाला था उसका पेपर कब हुआ था, बाईस दिसंबर 2020 से लेकर चौबीस दिसंबर 2020 के बीच में हुआ था, ठीक है। अब बात था कि इसका जो है कट ऑफ जो आया वो कट ऑफ कितना था, है ना, और उसी के अकॉर्डिंग इस बार आपको कट ऑफ को ध्यान में रखकर तैयारी करनी है, ठीक है। तो देख सकते हैं सबसे पहले हम जनरल कैटेगरी की बात करते हैं। जो कट ऑफ गया था कितना गया था यहाँ पे one fifty three point nine four zero seven one, है ना। डेसिमल के बाद भी आपको पाँच डिजिट तक गए थे, डेसिमल के बाद भी पाँच डिजिट तक गए थे। आप अब यहाँ पे समझेंगे ये कौन सा कट ऑफ है भाई, इतना कट ऑफ कहाँ से जा सकता है, तो आप घबराए नहीं, ये नॉर्मलाइजेशन मार्क्स था, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता था कि जो मार्क्स इनको लगा कि भाई आउट ऑफ टू हंड्रेड, ठीक है, आउट ऑफ जो टू हंड्रेड था उसमें से उनको लगा कि ये मार्क्स आए हैं, लेकिन नहीं, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन ही मार्क्स है, क्योंकि काफ़ी सारे शिफ्ट में पेपर हुए, बाईस से लेकर चौबीस में तारीख तक हुआ ये पेपर, तो नॉर्मलाइजेशन तो हुआ। कितना हुआ एग्जैक्ट मैं नहीं बता सकता, लेकिन इतना मान के चले कि आपको दस से पंद्रह मार्क्स नॉर्मलाइजेशन में बढ़े होंगे। अब किसको कितना बढ़ा ये तो उन्हीं कैंडिडेट को पता होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। अब आगे जिक्र करेंगे हम ओबीसी। ओबीसी का जो यहाँ पे देख रहे हैं कट ऑफ कितना गया था, one fifty two point four two eight nine zero, ठीक है।
वहीं एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी की बात करते हैं। एससी कैटेगरी में 138 पॉइंट समथिंग आगे देख लेंगे कितना गया है। एसटी कैटेगरी की बात करें 130.94753 गया था कट ऑफ। वेज कैटेगरी वाला देख ले सत्तर दशमलव नौ नौ चार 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 नौ नौ गया था, है ना। तो ध्यान रखिएगा इस तरह का पिछले बार का कट ऑफ रहा था 200 में। 200 में आपके ये जो कट ऑफ थे आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स था, ये बात का ध्यान रखेंगे। तो मैंने आपको बताया यहाँ पे कि जो लास्ट जो इसकी जो वैकेंसीज थी जो 2019 एग्जामिनेशन वाला था उसमें क्या कट ऑफ गया था। अब यहाँ पे 2020 में क्या कट ऑफ जाएगा इसके बारे में भी यहाँ पे पहले बात कर लेते हैं। अच्छा, फाइनल कट ऑफ की पहले मैं इसके बारे में चर्चा करूँ। फाइनल जब जो कट ऑफ बनेगा आपका ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये तो यहाँ पे सी की बात हो रही है, सी स्टेनोग्राफर सी की बात हो रही है। तो मान के चले कि आप यहाँ से 10 से 15 नंबर और ऐड करके चलेंगे तब आपका फाइनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। 10 से 15 नंबर एक्स्ट्रा मान के चलेंगे आपका फाइनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। अब आप समझेंगे कि 2020 वाला जो वैकेंसीज है उसमें क्या कट ऑफ रहेगा। तो देखिए इस बार की अगर 2020 की अगर वैकेंसीज कर सकते हैं तो जो टेंटेटिव वैकेंसीज है लगभग साढ़े आठ सौ है, है ना। लगभग जो है 2020 का जो टेंटेटिव जो यहाँ पे जो वैकेंसीज देखने को बन रहा है वो साढ़े आठ सौ के आसपास में है, ठीक है। पिछले बार की अगर बात करें तो वैकेंसीज और कम थी, है ना। उसके पहले वाले अगर प्रीवियस ईयर में जाए तो वैकेंसी ज़्यादा थी, तो वैकेंसीज बढ़ा था, घटा बढ़ा, इस तरह से चलता आ रहा है, ठीक है। कटअप भी इस तरह से देखते हैं, अगर कटअप की बात करें तो कटअप हर बार बढ़ता जा रहा है। कटअप में ऐसा नहीं कि कमी आ रही है, कटअप हर साल बढ़ता ही जा रहा है। तो इस बार भी कटअप आपको ऐसा नहीं कि वैकेंसीज अगर बहुत थोड़े बढ़ के आएंगे तो आपको जो कट ऑफ कम देखने को मिलेगा, नहीं, कट ऑफ आपको लगभग इसी के आसपास में देखने को मिलेगा। मैं समझता हूँ अगर जनरल कैटेगरी की हम बात करते हैं, अगर मैं जनरल कैटेगरी की मैं बात करूँ तो कट ऑफ क्या रह सकता है ना, कट ऑफ क्या देखने को बन सकता है, इस पर मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं कि कट ऑफ अगर मैं कहूँ तो 150 के ही आसपास में देखने को बनेगा, है ना, 150 के आसपास में ही देखने को बनेगा, ठीक है। ये नॉर्मलाइजेशन पर डिपेंड करेगा किनका कितना बढ़ता है, नॉर्मलाइजेशन के बाद कितना आता है, लेकिन मान के चले जो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन होगा वो 150 के आसपास ही कट ऑफ रहेगा, ठीक है। चलिए, तो मैं बात कर रहा था यहाँ पे सी की बात कर रहा था ना। तो देखिए कुल मिलाकर मैंने बताया कि 2020 का जो वैकेंसीज है वो दो आठ सौ पचास के आसपास में या 850 प्लस ही रहेगा, ठीक है, पास नहीं, 850 प्लस रहेगा। तो आपको एक ओवरव्यू में दिखाना चाह रहा कि भाई कि जो इस बार के सिनेरियो क्या हो गया, लास्ट ईयर की क्या कट ऑफ गया था, ठीक है। अब यहाँ पे आप आके देख सकते हैं कि स्टेनो जो है डी का देख लीजिए, सी का मैंने बता दिया, डी का देखिए कट ऑफ क्या गया था। जनरल कैटेगरी का मैं बात करता हूँ यहाँ पे one thirty four point five three five five two गया था। अब आप ये कहेंगे कौन से मार्क्स है, तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है, ठीक है, नॉर्मलाइजेशन के बाद का ये मार्क्स है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक। वहीं ओबीसी की बात करें one thirty three point one zero zero nine three, S C category देख लीजिए one twenty point zero one eight one nine, S T category ninety six point seven three two four six, ठीक है। ई डब्ल्यू एस देख लीजिए यहाँ पे one twenty two point nine one four nine one nine four two, ठीक। बाकी अदर कैटेगरी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर एक नज़र आपको और मैं पीछे ले जाऊँ 2018 की बात करूँ, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं 2018 वाली वैकेंसीज की मैं बात करूँ, जिसका पेपर कब हुआ था, छः, यहाँ पे पाँच फरवरी 2019 से लेकर छः फरवरी 2019 तक, है ना। तो देख सकते हैं कि जो वैकेंसीज आती है उसके नेक्स्ट ईयर ही एग्जाम लगभग समझिए कि इधर दो तीन साल से हो रहा है। अठारह वाली वैकेंसीज का एग्जाम होता है 2019 में, उन्नीस वाला का एग्जामिनेशन होता है 2020 में, और 2020 वाला एग्जामिनेशन हो रहा है 2021 में, ठीक है। तो ऐसे ही एक सा एग्ज़ाम चलता आ रहा है। काफ़ी लेट हो रहा है नोटिफिकेशन के बाद। पहले जहाँ दो से तीन महीने में एग्ज़ाम हो जाता था, अब यहाँ मान के चले कि छः से आठ महीने का समय लग जाता है। या इधर तो पिछले बार के देखें तो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण तो डिले हुआ था, ठीक है। तो मान के चले कि वो लगभग नोटिफिकेशन के बाद दो से तीन महीना लगते हैं, एग्जामिनेशन हो जाता है। लेकिन फिर ये इधर दो तीन साल से देखें तो ट्रेंड में कि छः से आठ महीने समय ले लेते हैं ना। Skill Test में आपको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा, Skill Test में मुश्किल से आपको दो महीने से ज़्यादा समय नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो इस बात का तैयार रहिएगा। तो मैं थोड़ा सा लास्ट ईयर एक बार और चलता हूँ। जनरल कैटेगरी देख सकते हैं वन थर्टी एट, ठीक है, सी का। और जो इस बार का था, है ना, दो हज़ार अगर हम बात करते हैं उन्नीस का, तो जनरल कैटेगरी के कितना है वन फिफ्टी थ्री, ठीक है, वन फिफ्टी थ्री यहाँ पे देख रहे हैं। तो यहाँ पे वन थर्टी एट और वन फिफ्टी थ्री, ठीक है, तो काफ़ी मार्क्स का डिफरेंस है। तो मान के चलिए ये तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे मार्क्स बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे आपके, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो मैं थोड़ा सा लास्ट ईयर का कट ऑफ में दिखा रहा हूँ, जनरल कैटेगरी वन थर्टी एट, OBC का वन थर्टी थ्री, ठीक है। फिर आप आते हैं यहाँ पे देखते हैं कब एस टी का देख लीजिए वन हंड्रेड फाइव और एस सी का वन नाइनटीन, ठीक है। इस तरह से कट ऑफ गया था। और यहाँ पे देख सकते हैं पाँच से लेकर आठ फरवरी के बीच में तीन दिन एग्जाम चला था, ठीक। चलिए वहीं अगर हम बात करते हैं तो डी का, तो डी का देख लीजिए जनरल कैटेगरी का वन थर्टी फोर, ओबीसी का वन थर्टी और एस टी का नाइन्टी सेवन और एस सी का वन थर्टीन, है ना। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो पिछले बार से देख सकते हैं कि आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क्स ऐड हो रहा है, लेकिन दो हज़ार उन्नीस की बात करें तो यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन वाला कोई मार्क्स नहीं था, एक जो कट ऑफ था एग्जैक्ट वो ही आया है, ठीक है, आउट ऑफ टू हंड्रेड में, है ना। अब इंपॉर्टेंट थोड़ा सा देख लीजिए Skill Test का जो टाइम ड्यूरेशन क्या होता है। जो स्टेनो सी के लिए अप्लाई करेंगे या डी के लिए अप्लाई करेंगे उनको देख लीजिए। अगर जो स्टेनो सी स्टेनो डी के लिए अगर बात करते हैं, इंग्लिश से अगर शॉर्ट हैंड है उनको पचास मिनट मिलेगा ट्रांसक्रिप्शन करने के लिए, ठीक है। दस मिनट का तो उनको जो डिक्टेशन होता है, दस मिनट का क्या डिक्टेशन कराया जाता है ना, दस मिनट के बाद डिक्टेशन के बाद क्या होता है कि आपको उसके बाद क्या होता है, कंप्यूटर हॉल में भेजा जाता है, जहाँ कंप्यूटर सिस्टम पे आपको 50 मिनट का समय मिलेगा, वहाँ पे आपको ट्रांसक्रिप्शन करना है, ठीक है। 10 मिनट का दूसरे हॉल में आपका डिस्कशन होगा, फिर अनदर हॉल जो आप दूसरे हॉल में जहाँ जाएंगे जहाँ कंप्यूटर सिस्टम लगा होगा वहाँ पे उस पर टाइप करने होंगे, जिसके लिए 50 मिनट मिलेगा। हिंदी वाले के लिए पैंसठ मिनट मिलेगा, स्टेनो सी के लिए इंग्लिश के लिए 40 मिनट मिलेगा और सी के लिए हिंदी के लिए 55 मिनट मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसके अगर आप स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं या स्टेनो इसका इस बार फॉर्म भरे तो आपको इन सब बातों का ध्यान रखना होगा, है ना। कुछ बात का ध्यान रखना होगा विशेष, जैसे कि आप कर सकते हैं क्लियर। अगर मैं करूँ बात की, अगर मान लिया 2020 का अगर मैं बात कर रहा हूँ एग्जामिनेशन का, ठीक है। अगर मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ कि चलो भाई जनरल कैटेगरी का अगर आपका 150 कट ऑफ जा रहा है तो इससे 10 से 15 मार्क्स ऐड कर लें फाइनल कट ऑफ, ठीक है। फाइनल कट ऑफ में आपका 10 से 15 मार्क्स ऐड कर लेंगे, ठीक, तो आपका यहाँ पे फाइनल आपका रिजल्ट बन जाएगा, ठीक है। और स्किल, इसकी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है Skill Test. तो रिजल्ट के बाद क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट होते हैं जो एसएससी की तैयारी करते हैं, सीजीएल की तैयारी करते हैं, या एमटीएस हो, सीएचएसएल हो, तो इस तरह के क्या कैटेगरी तैयारी करने, कैटेगरी में तैयारी करने वाले स्टूडेंट भी क्या होते हैं कि स्टेनो के फॉर्म भर देते हैं। लेकिन होता क्या है यहाँ पे Skill Test या शॉर्ट हैंड उनको आता नहीं है, जिसकी वजह से वहाँ से वो हट जाते हैं। तो इनको किनको यहाँ पे फिर मौका मिलेगा और किनको फ़ायदा होगा, स्टेनो जिनकी तैयारी कर रहे हैं, जो सिर्फ और सिर्फ स्टेनो की तैयारी करते हैं, उनके लिए यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी अच्छा बनेगा, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इस बात का कि आप उन लोगों के बीच में फाइट नहीं कर रहे जो सीजीएल या सीएचएसएल की तैयारी करें, आप उन लोगों के साथ फाइट करें जो सिर्फ और सिर्फ स्टेनो की तैयारी करते हो, ठीक है। तो आप अपना तैयारी को बेस्ट करेंगे। अब चूँकि आप सभी को पता है कि यहाँ पे 11 से लेकर 15 नवंबर के बीच आपका एग्जामिनेशन है, है ना। अब 11 से 15 नवंबर के बीच में एग्जामिनेशन होता है, आपका Skill Test कब हो सकता है, तो Skill Test के लिए आपको मैंने बताया तो 2 मंथ का समय मिलेगा। मीन्स कि आपको ये Skill Test 15 जनवरी के आसपास में होने को हो सकता है, ठीक है, 15 जनवरी के आसपास में, क्योंकि 2 महीने मान के चलिए, 2 महीने में तो आपका 15 जनवरी आसपास में आता है, इसी समय आपका Skill Test होगा, ठीक है। तो गाइस, इस, अच्छा जाते जाते एक चीज़ और मैं बता दूंगा Skill Test के बारे में और भी जानकारी के लिए, ठीक है, Skill Test के बारे में और भी जानकारी के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ। वो बहुत पुराना वीडियो है, इसकी एक डेढ़ साल पहले वाली वीडियो, आप उसको देख लीजिए, उसमें बहुत डिटेल से मैंने Skill Test के बारे में समझाया है कि कैसे कैसे Skill Test होते हैं। बहुत सारी मैंने उसमें बारीकियाँ सिखाई है कि कैसे कैसे आपको शॉर्ट हैंड लिखने हैं, कहाँ कहाँ पे स्पेस देने हैं, किस तरह के कीबोर्ड का इस्तेमाल होता है, बहुत सारे ऐसी चीज़ आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.